क्यों यहां आने से पहले मैं International Rice Research Institute के campus में भी गया था यह center विज्ञान और तक्निक से खेती को लाबकारी बनाने की हमारी नीती का ही परणाम है यहां भारत के लिए धान से जुड़ी उत्तम किस्मों, बीजों और दूसरी तक्निकों पर शोद तो होगा ही एशिया और दुनिया के दूसरा देशों के लिए भी यहां समाधान तयार होंगे साथियों कासी में परिवर्तन अब दिखने लगा है दिव्यकासी का स्वरूप अब और भव्य होता जा रहा है आज भी बनारस के विकास से जुड़ी अनेक परियोजनाओं का सलान्यास और लोकार पढ़किया गया है इन में से अधिक्तर प्रोजेक रास्तों को चौड़ा करने से जुड़े है और यहां के अधिहासिक आस्ता से जुड़े महत्वपुर्शानों के सुंद्री करन्प से भी जुड़े है यह सारे कारिया कासी की सुंद्रता को और निखारने वाले हैं कासी वासियों के कासी आने जाने वालों के जीवन को आशान करने वाले हैं कई ऐसे कारियों को भी किया जा रहा है जिन पर स्वतंत्रता से पहले थोड़ा बहुत काम हुआ था भाई और बेहनों, सरकार का प्रयास है कि काशी की आत्मा से छेड़ छाड़ किये बिना हमारा ये चीर पुरातन शहर नई काया के साथ दुनिया के सामने आए बाबा विश्वनात के असिम कुरुपा हम सभी पर रही है, हमारा ये कर्तब्य है कि जो काम माता अहल्याबाई होल कर ने करिब 200 वर्ष पुर्व किया था, उसको आज आगे बढ़ाने का हमें सौभाग्य मिला है अनेक दसकों की उदासित्ता के बाद, बनारस की घाटों, यहां के मंदिरों के समरक्षन और सुंद्री करण के कारियों का आप जिस तरह समर्थन कर रहे हैं, उसके लिए मैं आपका कासिवासियों का रुदय पुर्वक आभार व्यक्त करता है यहां का सांसद होने के नाते, मैं कासिवासियों के इस समर्थन से कृतज्य कूँ, बाबा के चीर पुरातन स्थान की दिव्यता को भव्यता से जोड़ना भी हमारा दाइत्व है, ताकि देश और दुनिया से आने वाला हर भक्त बिना किसी दिक्कत के अपने बाबा विश्वनात के दर्बार में मत्था टेक सके, ऐसी अनेग सुविदाओं का दिर्बान हम सभी कासी वासी मिलकर के कर रहे हैं और इस काम को हम तेज गती से आगे बढ़ा रहा है, साथ क्यों इसी तरह मां गंगा की पवित्रता और अविरलता के प्रति भी हमारी प्रतिवद्दता है, मुझे खुशी है कि हमारे प्रयासों के परणाम भी दीरे दीरे दिखने लगे हैं, आप सभी ने मिडिया में आई और रिपोर्टरों को देखा होगा कि कैसे मचलिया मगरमच समेथ अनेग जीवजनतू जीवन दाइनी मां गंगा में फिर से लोटने लगे हैं, हाल में देश के अनेक विज्ञानिकों की टीम के गंगा जलके परिक्षण के बाद एक रिपोर्ट भी दी है, इस रिपोर्ट के मुताबिक मां गंगा में प्रदूशन के स्तर में कमी आई है, नमामी गंगे का बियान जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे निर्मल और अविरल गंगा का लक्ष नजदीक दिख रहा है, ये सब आप सभी कासी वासियों गंगा के किनारे बसे हर व्यक्ति की इच्छा शक्ती और सैयोग से संबव हो पा रहा है, साथियों जब पूरी पारदर्सिता के साथ, प्रामानिकता के साथ, जन भागीदारी से सरकार काम करती हैं, तब सार्थक प्राणाम अवश्य मिलते हैं, वरना आप तो साथ सी रहे हैं कि कभी गंगा एक्षन प्लान से लेकर गंगा बेसिन आउथोरिटी तक का न जाने कैसी कैसी योजनाए बनाई गई, मा गंगा के नाम पर हजारों करोड रुप्य बहाय दी गए, मा गंगा की निर्मलता के लिए धन की शक्ती ही काफी नहीं है, साफ नियत भी चाहिए, नियत साफ है तो गंगा भी साफ होना तय है, हम पूरी मांदारी के साथ, साफ नियत के साथ गंगा जी को स्वच्छ करने के अभियान में जुटे हुए है,